प्रेंड जैमातादी फ्रेंड आज देखिए न्यू डिजाइन की मैं सोक्स लेके आई हूँ एच्छे साथ नंबर के लिए मैंने इसको बनाया है तो आप इसको बड़ा चोटा कर सकते हैं यहां पे मैंने 50 फंदे डाले हैं और फिर 20 फंदों पे यहां पे डिजाइन की फंदे बढ़ाए हैं अगर आपको कम बनाना है तो आप मैंने यहां 20 फंदों पे बढ़ाए हैं फंदे आप यहां पे 15 फंदों पे बढ़ा लीजिए अगर इससे बढ़ा आपको बनाना है तो यहां पे 25 फंदों प्या फंदे बढ़ा लेजिए और बाकी फिर सेम ही बनेगा उसका आदा-दा करके आप डिवाइड कर लेजिए तो चलिए फ्रेंड स्टार्ट करते हैं इसको बनाना फ्रेंड आज देखिए इन दो कलर से हम लेडिस सॉक्स बनाना सिखेंगे अंगुठे के वाली तो दस नंबर की मैंने सलाई ले रखी है और अब हम यहां पे फंदे डालेंगे देखिए इस कलर से सिंगल धागे से हम यहां पे पचास फंदे डाल लेंगे ऐसे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा तो ऐसे मैं पचास फंदे डाल लेते हूं अब फ्रेंड देखिए पचास फंदे मैं मैं डाल लें अब सभी स्लाइएं इसकी उल्टी उल्टी बना लेंगे दस लाइएं मतलब पांच धारियां यहां पर उल्टी उल्टी आने चाहिए तो ऐसे दोनों साइड से हम इसको उल्टा बनाएंगे पहली दूसरी तीसरी चौती ऐसे 10 लाइएं तो यह दस लाई आप बना लिजे पांच धारियां फिर आगे मैं आपको दिखाऊंगी कैसे बनाएंगे हम इसको आगे दूसरा कलर कहां जोइंट करेंगी ओभी मैं आपको बताऊंगी तो ऐसे आप बना लिजे अब देखिए फ्रेंट पांच धारियां हमने बना ली एक दो तीन चार पांच अब पंदरा फंदे हम इस साइड बनाएंगे पंदरा इस साइड तो देखिए ध्यान से यह हम उल्ट ही बनाएंगे फंदे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा अब धागा पीछे करेंगे अब देखिए एक कहम तीन बनाएंगे एक दो तीन बीच के बीस फंदों पे हम ऐसे करेंगे एक हो गया दो तेन चार पांच से शार अर्णव नौ दस तो हमें 20 फंदों पर बना लिया और एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, चौदा और ये 15 फंदों पर उल्टा उल्टा बनाना है धागा आगे करेंगे अब इन फंदों को हम सभी को उल्टा बना देंगे इसके बाद फिर उल्टी स्लाई हम पूरी उल्टी बनाएंगे और फिर अगली सीधी स्लाई पर हम दूसरा कलर जोइंट करेंगे अब यहां आप फंदे पर कॉंट कर लिजिए और पूरी स्लाई को उल्टा भी ऐसे बना लेजिए सभी बंदों को तो यह मैं पूरी स्लाई बना लेते हूं फिर दिखाते हूं आपको डिजाइन डालना तो यह वाली स्लाई देखे 15 15 फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाने हैं और जो बीच के फंदे हैं 60 फंदे उनको हमने सीधा सीधा बनाना है तो यह देखे 15 फंदे हमने यह बना ले दो चार छे आठ दस बारह 13 14 15 अब धागा बीचे करेंगे अब बीच के इन फंदों हम सीधा बनाएंगे फिर उल्टी स्लाई पे हम दूसरा कलर जोइंट करेंगे तो ऐसे बना लीजिए पूरी स्लाई अब देखे फ्रेंट उल्टी स्लाई पे हमने 15 फंदे बना लिए ऐसे हमने एक फंदार स्लिप करना है अगला और एक बनाना है एक स्लिप करना है एक बनाना है एसे बीच के 60 फंदों हमने ऐसे करना है कि एक कि साइड साइड में हमने 15 फंद्रा ये बना लेने है यह हमने उतार लेना है एक बना लेना है एक उतार लेना है किव एफ लुटिए एफ एफ एप बगारों लेप, ए बड़ से इए अब 15 फंदे कॉंट कर लेते हैं दो चार शे आड़ चौधा और 15 तो इसको स्लिप करा को बनाया अब अगले सभी फंदे हम ऐसे बना लेंगे फिर सीधी स्लाई दिखाते हुए आपको अब देखिए फ्रेंट 15 फंदे हमने बना लिए अब एक डिजाइन का उल्टा बनाया धागा पीछे करा इसको स्लिप करा फिर धागा अगे इसको उल्टा धागा पीछे इसलिप करा इसलिप करा यह हम उल्टा बनाएंगे इसलिप करेंगे पूरी स्लाई में ऐसे ही बना देंगे और अगले के 15 फंदे जो हैं वह हम बिल्कुल उल्टे उल्टे जैसे ए बनाए वैसे ही बना देंगे तो यह पूरी स्लाई में ऐसे बना लेते हूं अब एदेखे फ्रेंड यह आगे के फंदे हमने उल्टी उल्टे बना लिए और ए एक फंदा शिलिप करके अब ए जो उल्टी श्लाई बनाएंगे हम तो यह हमारी जो बेस कलर है सभी फंदो को हम इससे पूरा उल्टा चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौधा, पंदरा और देखे, स्लीप कर आवा भंदा, यह भी हम बुनेंगे ऐसे, पूरी स्लाई ये बना देंगे अब उल्टी स्लाई बनाने के बाद देखे, अब हम सीधी स्लाई पर आगे तो एवाली स्लाई भी हम दागा, आगे करके सभी फंदों को ऐसे उल्टी-ल्टी धारी बना देंगे आपे फिर उल्टी स्लाई से एक बर फिर मैं आपको इडिजाइन डालना बताऊंगी तो सभी फंदों को आप ऐसे बना लेजिए उल्टा-उल्टा पुरी स्लाई में देखिए ऐसे यह देखिए प्रेंट एक दो सलाईया इसकी दो इसकी बना ली तो यही दो सलाईया और चार सलाईया हमने बार बार रिपीट करनी है तो फिर से देख लीजिए एक बार फिर दिखा देते हुआ है यह 15 फंदे हम ऐसे रेड गलर से बना लेंगे पैटे ऐसे 15 फंदे बना लिए यह स्लिप करेंगे जो हमने देखे यहां भी स्लिप करा था एक हम रेड बना देंगे और एक हम स्लिप करेंगे यह देखे ऐसे और लास्ट के 15 फंदों को फिर हमने रेड बना लेना है तो यह मैं बना लेते हूं फिर सीधी साइड पर एक यार फिर देखाते हो यह स्लीप करना है यह बनाना है यह बनाना है ुस्क है फिर पिर दिदा करना है Kalo कि एखी इस स्लिप करें ऐसको उल्टा बनाएं इसको उल्टा बनाएं इसको उल्टा बनाया और ये उल्टा बनाएं दोद्द चार ची warmth को बार बार एख आप alarming करेंं बेस कलर की पूरी पूरी उल्टी उल्टी बनाएंगे दोनों साइड से तो यह मैं बना लेते हूं इसकी लेंद कंप्लेट कर लेते हूं इसके बाद पर अंगुठे बनाना बताऊंगे आपको अब ही देखे फ्रेंड पंच डिजाइन बनाएं जेए, मैंने यहां पर 5 Ноchnya पर आच यह ने बनाी है इसके बाद अब नाया बनाने के बाद यहां से हम धागा काटके फिर दूसरी साइड भी आठ धारियां बना लेंगे तो यह आठ अठ धारियां मैं बना लेती हूं नों साइड और फिर आपको यह बंधकरना और शिर्मना बताऊंगे अब देखिए फ्रेंट दोनों साइड हमने आठ आठ धारियां बना ली तो इस साइड में आपको बंद करना बताती हूं इस साइड भी पहले आप इस साइड का देख लेजिए यहाँ पे हम दस खंदे बंद करेंगे एक, दो, तिन, चार, पाँच, चे, साथ, आठ, नो, दस, दस पंदे हमने बंद कर लिए अब इस साइड में आपको बताती हूं इस साइड का भी हम ऐसे बंद करेंगे पहला फंदा ऐसे स्लिप करा, एक फंदा बनाया पीछे बलोग पर से उतार दिया है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस और इसे ऐसे लेगे अब इन दोनों को ऐसे फोल्ड करेंगे दोनों स्लिप से हम एक एक फंदा बंद करेंगे एक स्लिप से लेंगे एक स्लिप से दोका एक कर दिया फिर अगले वाला लिया दोका एक पीछे बलोग पर से उतार दिया ऐसे फिर से दोका एक पीछे बलोग पर से उतार दिया दोका एक पीछे बलोग पर से उतार दिया ऐसे हम लास तक सभी फंदों को बंद कर देंगे तो मैं इसा भी फंदे बंद कर लेते हूँ अब देखे फ्रेंट सभी फंदों को हमने बंद कर लिए यहां से यहां तक अब यह उपरवाल बैक पार्ट से लेंगे हम तो ऐसे हम बैक साइड से इसको ऐसे जॉइंट कर देंगे आप दोनों साइड को अच्छे से मिलाते हुए नीचे तक सिल देंगे तो यह मैं नीचे तक सिल लेती हूँ इसके बाद फिर अंगोटे सिलने हमने अब देखिए यह भी सिल लिया हमने और यहां पर पका कर दिया है अब अंगोटे इस तरी कैसे सिलेंगे ऐसे मिलाएंगे तोनों को एक साइड से दूसरी साइड तक और उपर जाके इसको भी पका कर देंगे तो हमारे अंगोटे भी बनके कंप्लेट होगे तो मैं इस सीधा करके दिखाते हूं फिर आपको ऐसे थोड़ा सा नीचे गएंगे अब यहां पर हम ऐसे घुमाएंगे और यह दिखिए अब सीधा करके दिखाते हूं आपको एक्स्टा धागे इनको काट लीजिए आपको वीडियो अच्छी लगी तो अच्छी लगी तो यह दो देखिए अब बहुत ही सुन्दर हमारे सॉक्स बनके कंप्लेट हो जाती है इस तरीके से अंगुठे बनके आते हैं और ऐसे हमारी सॉक्स बनती है तो फ्रेंड एक बार जुरूर ट्राइक कीजिए गाइसको बहुत ही सुन्दर और बहुत ही पॉप बनती है डिजाइन पे तो फ्रेंड आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना शेयर करना औ मेरे चैनल को थेंक यू